YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
नमस्कार, भाग्य चक्र में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ कीर्ति कंसल। चलिए आज बात करते हैं बारह राशियों के क्या हाल है, ये आपको बता देते हैं। मेष राशि की बात करते हैं। आज आप संवेदनशीलता का अनुभव कर सकते हैं, जिसके कारण आपकी भावना को झटका लग सकता है। माता के स्वास्थ्य पर ध्यान दें, मकान या जमीन के दस्तावेज का ध्यान रखें। मानसिक व्यग्रता को दूर करने के लिए योग का सहारा लें। वृषभ राशि की बात करते हैं। आज मन से ज्यादा संवेदनशील एवं भावुक विचार आएँगे, जिससे आपका मन द्रवित हो उठेगा। परिवार वाले या दोस्तों के साथ अच्छा भोजन करने का मौका मिलेगा। आकस्मिक कारणों से प्रवास करना पड़ सकता है। मिथुन राशि की बात करते हैं। रिश्तेदार एवं मित्रों के साथ मुलाकात से आप आनंद का अनुभव करेंगे। आर्थिक योजना में आपको थोड़ी परेशानी हो सकती है, लेकिन अंत में फायदा होगा। नौकरी व्यापार में अनुकूल वातावरण रहेगा और साथियों का भरपूर सहयोग मिलेगा। कर्क राशि की बात करते हैं। आज आपके मन में सकारात्मक भाव रहेगा। मित्रों एवं परिजनों की ओर से गिफ्ट मिल सकता है और आप उनके साथ पूरा दिन खुशी में बिता सकेंगे। प्रवास सुंदर भोजन एवं प्रियजनों के साथ आप रोमांचित रहेंगे। गृहस्थ जीवन में आपकी मधुरता आएगी। सिंह राशि की बात करते हैं। आज मन भावनाओं से व्यथित हो सकता है, जिससे आप उसके प्रवाह में आकर कोई अनैतिक काम न करें, उसका ख्याल रखें। महिलाओं के बारे में विशेष ध्यान रखें, वाणी पर संयम रखें। विदेश से अच्छा समाचार आज मिल सकता है आपको। कन्या राशि के लिए ये दिन कैसा रह सकता है ये आपको बता देते चलिए। आपके लिए घर, परिवार एवं व्यापार जैसे तमाम क्षेत्र लाभ के लिए प्रतीक्षा कर रहे हैं। मित्रों के साथ आनंददायक प्रवास होगा। दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा। स्त्री मित्रों से लाभ होगा। धन प्राप्ति के लिए भी शुभ समय है। उच्च अधिकारियों की कृपा दृष्टि रहेगी। तुला राशि की बात करते हैं। नौकरी में पद प्रतिष्ठा का आज लाभ मिल सकता है। अधिकारियों की कृपा दृष्टि आज आप पर बनी रहेगी। इसी के साथ परिवार में उत्सव व उल्लास का माहौल बना रहेगा। माता की ओर से फायदा आज आपको हो सकता है। उत्तम विवाह सुख प्राप्त होगा। व्यवसाय के क्षेत्र में अच्छी सफलता मिल सकती है।
वृश्चिक राशि का क्या हाल है ये आपको आज बता देते हैं। आज का दिन प्रतिकूलताओं एवं अनुकूलताओं से मिश्रित होगा। लेखन साहित्य में रुचि रहेगी। व्यवसाय स्थल पर प्रतिकूल परिस्थिति रहेगी। इसी के साथ उच्च अधिकारियों का रवैया नकारात्मक रहेगा, थोड़ा बच के रहें आज। प्रतिस्पर्धियों के साथ वाद विवाद न करें, संतानों से मतभेद हो सकता है। धनु राशि की बात करते हैं। आज खाने पीने का खास ध्यान रखें। कार्य सफलता में विलंब होने के कारण निराशा का अनुभव हो सकता है। काम का बोझ थोड़ा ज्यादा हो सकता है। नए काम की शुरुआत आज के दिन न करें। शारीरिक स्वास्थ्य आपका बिगड़ सकता है। मन बेचैन एवं व्यग्र रहेगा। मकर राशि की बात करते हैं। आज का दिन पैसों की दृष्टि से बहुत अच्छा रहने वाला है। व्यापार में वृद्धि के योग है। इसके अलावा दलाली, ब्याज, कमीशन से मिलने वाले पैसे आपके भंडार में वृद्धि करेंगे। प्रेमियों के लिए आज प्रणय परिचय का योग है। वाहन सुख आज के दिन आपको प्राप्त हो सकता है। कुंभ राशि के क्या हाल है ये भी आपको बता देते हैं। वर्तमान समय में आपको कार्य में सफलता मिलेगी एवं यश कीर्ति प्राप्त होगा। आज आपके स्वभाव में ज्यादा भावुकता रहेगी। अच्छे समाचार आज के दिन आपको मिल सकते हैं। घर में आनंद का माहौल होगा। नौकरी में भी आपको साथियों का भरपूर सहयोग मिल सकेगा। परिवार का माहौल सुख शांति भरा रहेगा। मीन राशि की आपको बता देते हैं आज का दिन कैसा रहेगा। आज का दिन विद्यार्थियों के लिए काफी उत्तम है। उनको अभ्यास में सफलता मिलेगी एवं प्रगति के लिए नया मौका प्राप्त होगा। आप अपनी कल्पना शक्ति से साहित्य लेखन में नया काम करेंगे। आपके स्वभाव में ज्यादा भावुकता एवं कामुकता रहेगी। स्त्री मित्रों पर खर्च होगा। यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद दिखाएंगे आपको त्रिलोकपुर माता की आरती।